जै गनेश महराज की, जै मालक्षमी की, गनेश जी की कथा कहानी, कार्तिक मास में कहाने वाली, एक बुढी अमाई थी, मिट्टी के गनेश जी की रोज पूजा करती थी, गनेश जी बनाती और गल जाते, एक दिन सेठ कामकान बन रहा था, वो सेठ से बोली, मुझे पत्थर के गनेश जी बनवादो, मिस्तरी बोले, जितनी देर में तेरा पत्थर का गनेश बनाएंगे या गड़ेंगे, इतनी देर में तो अपनी दिवार ना चिन लेंगे, बुढिया बोली, राम करे तुम्हारी दिवार तेडी हो जाए, वो चिने और धा देवे, वो चिने और धा देवे, इसी तरह करते करते साम हो गई, साम को सेठ आया उसने कहा आज कुछ भी काम नहीं किया वो कहने लगे एक बुढिया माई आई थी वह कहने लगी कि मेरा पत्थर का गनेश घड़ दो हमने नहीं घड़ा उसने कहा तुम्हारी दिवार टेड़ी हो जाई सेठ ने कहा एसा हुआ सेठ ने बुढिया बुलाई सेठ ने कहा हम तेरा सोने का गनेश घड़वा देंगे हमारी दिवार शिधी कर दो सेठ ने बुढिया को सोने का गनेश घड़वा दिया सेठ की दिवार सिधी हो गई जैसे सेठ की दिवार सिधी की गनेश जी महराज ने वैसे सब की करना सुनने वाले हंकारे भरने वाले का बलाओ सुनने वाले का बलाओ जैगनेश महराज जी की जैगनेश महराज जी की चैर गड़े अमरीत बरे दो कैनाला के दो सुननाला के बोलो अमरीत हरे जैगनेश महराज की जैगजानन्द महराज की जै